Ganderbal आतंकी हमले की जिम्मेदारी लश्कर ए तैयबा के मुखौटा संगठन द रेजिस्टेंस फ्रंट टीआरएफ ने ली है। टीआरएफ बीते पांच वर्ष से कश्मीर में आतंक का पर्याय बना हुआ है। वादी में टारगेट किलिंग और अन्य राज्यों के नागरिकों पर हमले की अधिकांश वारदातों को इसी संगठन ने अंजाम दिया है। ये हमला टीआरएफ के पहले किए हमलों से अलग है। ये उसने सिर्फ बाहरी लोगों को निशाना बनाने के लिए या फिर कश्मीर में बुनियादी ढांचागत योजना को नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं किया है। उसने यह हमला सैन्य दृष्टि से महत्वपूर्ण परियोजना को निशाना बनाने के लिए किया है। टीआरएफ उसने इसकी पुष्टि की है। जैश ए मोहम्मद का हिट स्क्वाड कहे जाने वाले पीपल्स एंटी फासिस्ट फ्रंट ने इस हमले के संदर्भ में जो बयान जारी किया है, वो भी इस तथ्य की तरफ संकेत कर रहा है। इस हमले में पाकिस्तानी सेना और उसकी खुफिया एजेंसी आईएसआई की भूमिका को नहीं नकारा जा सकता। Jammu Kashmir के Ganderbal में 2019 के बाद से सबसे बड़ा आतंकी हमला हुआ है। इस हमले में सात लोगों की मौत हो चुकी है और पांच लोग घायल हुए हैं। टीआरएफ ने इस हमले की जिम्मेदारी ली है। टीआरएफ लश्कर ए तैयबा का मुखौटा है। Jammu Kashmir में इसके आतंकी सक्रिय हैं। हमले के बाद सभी आतंकी फरार हो चुके हैं। इस हमले का मास्टरमाइंड शेख सज्जाद गुल को बताया जा रहा है, जो पाकिस्तान में छिपा हुआ है। एनआईए ने इस पर 2019 में ही 10 लाख रुपए का इनाम घोषित किया था। इसके साथ तीन अन्य आतंकी हैं, जिनकी मदद से शेख सज्जाद पूरा नेटवर्क संचालित कर रहा है। सूत्रों के अनुसार चुनाव के बाद आतंकवादी संगठन सभी का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करना चाहते हैं, इसलिए वे टारगेट किलिंग करने की कोशिश कर रही हैं। यह 2019 के बाद सबसे बड़ी टारगेट किलिंग है। शेख सज्जाद के साथ ही पाकिस्तानी आतंकियों और स्थानीय लड़कों की मदद से Jammu Kashmir में आतंकवाद को बढ़ावा दे रहे हैं। इन आतंकियों को पाकिस्तानी सेना और आईएसआई का भी समर्थन हासिल है। इनका उद्देश्य Jammu Kashmir में अशांति फैलाना है। भारत सरकार का गृह मंत्रालय भी शेख सज्जाद को आतंकी घोषित कर चुका है। जनवरी 2023 में भारत सरकार के गृह मंत्रालय ने शेख सज्जाद को आतंकी घोषित किया था। शेख सज्जाद श्रीनगर के बेमिना में एचएमटी कॉलोनी में अंसारी लेन में रहता था। Jammu Kashmir में नई सरकार बनते ही बड़ा आतंकी हमला हुआ है। आतंकियों ने सीएम Omar Abdullah के चुनावी क्षेत्र Ganderbal को निशाना बनाया। Ganderbal के गगनगीर इलाके में हुए आतंकी हमले में डॉक्टर समेत सात लोगों की मौत हो गई, जबकि पांच लोग घायल हुए हैं। इस हमले की जिम्मेदारी आतंकी संगठन टीआरएफ ने ली है। ये संगठन लश्कर ए तैयबा का मुखौटा है और कश्मीर में लगातार आतंकी वारदातों को अंजाम दे रहा है।
एनआईए ने इस आतंकी हमले की जांच शुरू कर दी है। एनआईए की टीम Ganderbal पहुंच गई है और मौके से सबूत जुटा रही है। Ganderbal में ये terror attack सोनमर्ग इलाके के गगनगीर में हुआ है। सभी मजदूर केंद्र सरकार की तरफ से चल रहे जेड मोड़ सुरंग निर्माण प्रोजेक्ट में काम कर रहे थे। ये टनल मध्य कश्मीर के Ganderbal जिले की गगनगीर घाटी को सोनमर्ग से जोड़ती। रात करीब साढ़े आठ बजे मजदूर काम करने के बाद खाना खाने मेस में पहुंचे थे। इसी दौरान आतंकियों ने उन पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। हमला करने के बाद आतंकी मौके से फरार हो गए। इस गोलीबारी में दो गाड़ियां भी जलकर खाक हो गई है। कश्मीर मामलों के जानकारों का कहना है कि जिस तरह से टीआरएफ और पीएफएफ ने बयान जारी किए हैं, उससे साफ हो जाता है कि कश्मीर में आतंकी संगठनों और उनके कैडर का इस्तेमाल पाकिस्तानी सेना व पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई अपने मकसद के लिए कर रही है। कल तक यह आतंकी संगठन खुद को कश्मीरी संगठन बताते थे। कश्मीर में सक्रिय आतंकी किसी भी तरह से कश्मीर और कश्मीरियों के लिए नहीं, बल्कि पाकिस्तानी मंसूबों को पूरा करने के लिए पाकिस्तानी सेना के लिए बलि का बकरा है। उन्होंने कहा कि आतंकी संगठनों ने हमेशा पाकिस्तानी सेना के हितों को ध्यान में रखते हुए कश्मीर में कई बड़े आतंकी हमले अंजाम दिए हैं। जम्मू में सैन्य शिविरों पर हमले हो या उरी हमला, अगर आप इनका आकलन करेंगे तो पाएंगे कि इनकी रूपरेखा किसी सैन्याधिकारी ने बनाई है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर, आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।